दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मार्गदर्शन फॉर civil services में। मैं Anurag Chaudhari. दोस्तों आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट का महत्वपूर्ण टॉपिक हॉब्स के प्राकृतिक अधिकार तथा प्राकृतिक कानून संबंधी विचार। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, हॉब्स एक समझौतावादी विचारक है। वह राज्य को व्यक्तियों के द्वारा किए गए समझौते का परिणाम मानता है। अपने समझौता सिद्धांत को पुष्ट करने के लिए वह मानव स्वभाव, प्राकृतिक अवस्था, प्राकृतिक अधिकार और प्राकृतिक कानून संबंधी विचार देता है। हॉब्स का कहना है कि प्राकृतिक अवस्था जो थी वो अराजकता की अवस्था थी और प्राकृतिक अवस्था की अराजकता की स्थिति से छुटकारा पाने के लिए व्यक्ति विवेक के आधार पर कुछ नियम बनाते हैं और इन नियमों का पालन करके शांतिपूर्ण जीवन व्यतीत कर सकते हैं और आत्मरक्षा या जीवन के अधिकार को सुरक्षित रख सकते हैं। हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक नियम और प्राकृतिक अधिकार क्या हैं, आज की वीडियो का मुख्य विषय यही है। आप इसका pdf डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो, हॉब्स के प्राकृतिक विधि और प्राकृतिक अधिकार संबंधी विचार। दोस्तों हॉब्स कहता है कि प्राकृतिक अवस्था में किसी के लिए कुछ भी निश्चित नहीं होता। प्राकृतिक अवस्था में सब कुछ अनिश्चित था। यहाँ पर न तो न्याय की व्यवस्था थी, न अन्याय की, न उचित और अनुचित, इसके लिए कोई भी नियम नहीं था। यानी न्याय अन्याय और उचित अनुचित का वहाँ पर कोई स्थान नहीं था। प्रत्येक मनुष्य का प्रत्येक वस्तु पर अधिकार होता था। इसीलिए वो कहता है कि प्राकृतिक अधिकार मनुष्य के जीवन में स्वभाव से ही निहित था। यानी प्रत्येक मनुष्य का प्रत्येक वस्तु पर अधिकार होता था, लेकिन किसी सामाजिक या कानूनी मान्यता नहीं होने के कारण ये अधिकार निरर्थक हो जाते हैं। यानी प्राकृतिक अवस्था में प्रत्येक मनुष्य का प्रत्येक वस्तु पे अधिकार तो था, लेकिन वहाँ पर कोई सामाजिक या कानूनी मान्यता नहीं थी, जिसके कारण ये अधिकार निरर्थक हो जाते हैं। और ऐसे में केवल एक ही नियम या कानून रह जाता है, जिसकी लाठी उसकी भैंस, यानी जिसके पास शक्ति है वही जो होता है शक्तिशाली, उसी का हित होता है। और ऐसे में प्राकृतिक अधिकारों की दुहाई देकर वो आदमी अधिक से अधिक चीज़ें एकत्र कर लेता था या कब्जा कर लेता था जिसके पास शक्ति होती थी। और ऐसी स्थिति में प्रत्येक मनुष्य मृत्यु के भय से त्रस्त होता था। तो पहले हॉब्स प्राकृतिक अवस्था की बात करता है। हॉब्स का मानना है कि मनुष्यों के प्राकृतिक अधिकार समान होते हैं। तो प्राकृतिक अधिकार क्या हैं? हॉब्स जो है वो प्राकृतिक विधियों के संदर्भ में प्राकृतिक अधिकारों की बात करता है। उसका कहना है कि प्राकृतिक अवस्था का मनुष्य अपनी जीवन की रक्षा के लिए जो भी कार्य करता है वह उसका प्राकृतिक अधिकार है।
तो प्राकृतिक अधिकार को शॉर्ट में आप इस तरह से समझ सकते हैं कि हॉब्स का कहना है कि प्राकृतिक अवस्था का मनुष्य अपनी जीवन की रक्षा के लिए जो भी कार्य करता है वह उसका प्राकृतिक अधिकार है, यानी जीवन की रक्षा के लिए उसे किसी भी कार्य करने की स्वतंत्रता होती थी। इसी आधार पर हॉब्स मानता है कि मनुष्यों के प्राकृतिक अधिकार समान होते हैं, क्योंकि सभी व्यक्तियों को अपने जीवन की रक्षा करनी है। इसी कारण सबको एक दूसरे की हत्या और लूटमार का अधिकार भी मिल जाता है, क्योंकि सभी व्यक्ति किसी न किसी प्रकार से अपनी जीवन रक्षा करना चाहते हैं और इसके लिए उन्हें पूरी तरह से स्वतंत्रता भी है। लेकिन सभी व्यक्ति जीवन को सुरक्षित बनाए रखना चाहते हैं, इसलिए वे प्राकृतिक अवस्था में भी अपने सुरक्षा के लिए कुछ नियम बनाते हैं। अगर जो ऐसे सभी के अधिकार समान हैं और सभी अपने जीवन की रक्षा में लगे रहेंगे तो मार काट की या आतंक की अवस्था हो जाती है। लेकिन व्यक्ति जीवन को सुरक्षित बनाने के लिए प्राकृतिक अवस्था में अपनी सुरक्षा के लिए वे कुछ नियम बनाते हैं और इन नियमों का पालन करके अराजकता या प्राकृतिक अवस्था में भी शांतिपूर्वक रह सकते हैं। इस प्रकार प्राकृतिक नियम में मनुष्य को ऐसे कार्य करने से रोका जाता है जो उसकी सबसे प्रबल इच्छा प्राण या जीवन रक्षा के लिए घातक हो, और जीवन रक्षा की कामना एक प्राकृतिक अधिकार के रूप में सामने आती है और मनुष्य की तर्क बुद्धि उसे आत्मरक्षा का रास्ता दिखाती है और इन्हीं तर्क बुद्धि के निर्देशों को हॉब्स ने प्राकृतिक कानून कहा है। तो दोस्तों, आपने देखा प्राकृतिक अधिकार क्या है। हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक अवस्था का मनुष्य अपनी जीवन की रक्षा के लिए जो भी कार्य करता है वह उसका प्राकृतिक अधिकार है, और सबसे बड़ी चीज़ ये कि जीवन रक्षा के लिए उसे किसी भी कार्य करने की स्वतंत्रता है। दूसरी बात प्राकृतिक कानून या प्राकृतिक विधि की करता है तो वो कहता है कि मनुष्य जो है, मनुष्य या प्राकृतिक अवस्था के लोगों ने शांतिपूर्वक जीवन व्यतीत करने के लिए विवेक के सहारे कुछ नियमों का निर्माण किया जिन्हें प्राकृतिक विधि कहा जाती, कहा जाता है। और हॉब्स कहता है कि विवेक से उत्पन्न शांति के यही नियम प्राकृतिक नियम कहे जाते हैं। तो प्राकृतिक नियमों को एक प्रकार से शांति के नियम कहा जाता है जो कि मनुष्य के बुद्धि या विवेक से उत्पन्न होते हैं। हॉब्स प्राकृतिक अधिकार और प्राकृतिक नियमों का अंतर भी बताता है कि प्राकृतिक अधिकार और प्राकृतिक नियम में क्या अंतर है। तो हॉब्स कहता है कि प्राकृतिक अधिकार प्राकृतिक अवस्था को संघर्ष की स्थिति बना देते हैं, जबकि प्राकृतिक नियम पर आचरण करके मनुष्य प्राकृतिक अवस्था की अराजकता से बच सकते हैं, क्योंकि ये मनुष्यों के बुद्धि और विवेक से उत्पन्न नियम होते हैं।
तो इस तरह से हॉब्स कुल उन्नीस प्राकृतिक नियमों की कल्पना करता है, जिनमें से तीन नियम सर्वाधिक महत्वपूर्ण हैं। वो तीन प्राकृतिक नियम कौन-कौन से हैं, आइए उनके बारे में जानते हैं। तो पहला नियम है कि प्रत्येक मनुष्य को शांति स्थापित करने के लिए पूरी तरह से प्रयत्नशील रहना चाहिए और शांति प्राप्ति की चेष्टा तब तक करनी चाहिए जब तक कि युद्ध सर्वथा अनिवार्य न हो जाए। यानी मनुष्य का सबसे पहला उद्देश्य होता है वो होना चाहिए शांति की स्थापना, और शांति की स्थापना के लिए उसे भरसक प्रयास करना चाहिए। दूसरा महत्वपूर्ण प्राकृतिक नियम है कि प्रत्येक व्यक्ति को शांति और आत्मरक्षा के लिए अपने प्राकृतिक अधिकारों को उस सीमा तक त्यागने के लिए तैयार रहना चाहिए कि प्रत्येक मनुष्य अपने लिए केवल उतनी ही स्वतंत्रता से संतोष करे जितनी वह अपने विरुद्ध दूसरों को दे सकता है। तो कुल मिलाकर ये जो दूसरा नियम था प्राकृतिक विधि का या प्राकृतिक नियम का जो दूसरा सिद्धांत है वो ये था कि प्रत्येक व्यक्ति को शांति और आत्मरक्षा के लिए अपने अधिकारों को कुछ सीमा तक छोड़ने के लिए तैयार होना चाहिए और उतनी ही स्वतंत्रता यानी सीमित स्वतंत्रता धारण करनी चाहिए ताकि दूसरों को भी स्वतंत्रता मिल सके और शांति और आत्मरक्षा की स्थापना की जा सके। और तीसरा नियम इसका था कि व्यक्तियों द्वारा उन समझौतों का पालन करना चाहिए जो उन्होंने स्वयं के लिए किए हैं, यानी शांति और आत्मरक्षा के लिए जो भी समझौते किए गए हैं व्यक्तियों द्वारा उन्हें कड़ाई से उनका पालन करना चाहिए। प्राकृतिक नियम की बात करते हुए हॉब्स कहता है कि जो प्राकृतिक नियम या निर्देश होते हैं वो मनुष्य के लिए केवल परामर्श या एडवाइस का दर्जा, दर्जा रखते हैं, कानून का नहीं। क्योंकि जो परामर्श होता है वह अंतःकरण की बात होती है या जो निर्देश होते हैं अंतःकरण की बात है, लेकिन कानून जो होता है उसे बाध्य करता है। लेकिन ये जो निर्देश हैं ये केवल परामर्श के दर्जे का है, कानून का नहीं। और इस प्रकार हॉब्स प्राकृतिक कानून को पूर्णतया लौकिक मानता है। हॉब्स जो है वो इन कानूनों को पूरी तरह से लौकिक मानता है और किसी दैवी सत्ता का विरोध करता है। प्राकृतिक कानून उन नियमों का समुच्चय है जिन्हें मनुष्य की बुद्धि इसे आत्मरक्षा के लिए आवश्यक मानती है। तो जो हॉब्स है वो प्राकृतिक नियमों को केवल परामर्श मानता है और कहता है कि ये कानून नहीं है क्योंकि उसे बाहर से बाध्य नहीं करते हैं। और इस तरह से हॉब्स प्राकृतिक कानून को पूरी तरह से लौकिक मानता है और किसी दैवीय कानून या दैवी सत्ता का वो पूरी तरह से खंडन करता है। और प्राकृतिक कानून या प्राकृतिक नियमों को हॉब्स उन नियमों का समुच्चय मानता है जिन्हें मनुष्य की बुद्धि इसे आत्मरक्षा के लिए आवश्यक मानती है।
इस प्रकार देखा जाए दोस्तों तो प्राकृतिक नियमों के सिद्धांत के आधार पर हॉब्स अपने समाज का निर्माण करता है। हॉब्स की मान्यता है कि प्राकृतिक नियम शांति की धाराएं या आर्टिकल्स ऑफ पीस हैं, जिनके पालन से व्यक्ति प्राकृतिक अवस्था में सुखी और शांत जीवन बिता सकते हैं, लेकिन इन नियमों का आधार केवल स्वार्थ है। हॉब्स पहले तो कहता है कि प्राकृतिक नियमों के आधार पर या जो प्राकृतिक नियम हैं वो शांति की धाराएं हैं और इनके पालन से व्यक्ति प्राकृतिक अवस्था में सुखी और शांत जीवन व्यतीत कर सकते हैं, लेकिन वह आगे कहता है कि इन नियमों का आधार केवल स्वार्थ है और इन नियमों का पालन व्यक्ति अपने केवल स्वार्थ भावना के कारण ही करता है। और कानून के पीछे जो वो कहता है कि उसके पीछे एक विवशकारी या बाह्य सत्ता होती है, शक्ति होती है, लेकिन प्राकृतिक नियम किसी विवशकारी शक्ति के अधीन नहीं होते हैं। ये केवल विवेकपूर्ण आदेश होते हैं जो कि आत्मरक्षा में सहायक होते हैं और इनका पालन न करने पर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं की जा सकती है। अंत में देखें दोस्तों कि चूंकि हॉब्स प्राकृतिक अधिकार तथा प्राकृतिक कानून संबंधी जो विचार देता है, ये उसके विचार स्पष्ट और भ्रमपूर्ण हैं, स्पष्ट नहीं हैं, भ्रमपूर्ण हैं और उसके द्वारा दिया गया प्राकृतिक शब्द ही भ्रामक है क्योंकि वह उसकी कहीं स्पष्ट विवेचना नहीं करता है। लेकिन इसकी महत्ता इन अर्थों में स्पष्ट है कि इसके द्वारा वह राज्य की उत्पत्ति के एक क्रमबद्ध और निश्चित सिद्धांत का प्रतिपादन करता है, जिसके लिए उसका नाम महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। इसमें आपने देखा हॉब्स के प्राकृतिक विधि और प्राकृतिक अधिकार संबंधी विचार। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।